So guys, अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं और कंपनी द्वारा आपको UAN Number प्रोवाइड नहीं किया गया तो आप खुद से UAN Number कैसे आप सर्च करके आप फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो गाइज, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम या गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है। देन इसके बाद आपको सर्च बार में आना है और सर्च बार में आपको UAN लॉगिन सर्च करना है। सर्च करते हैं आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन होता है, जहां से आपको सबसे फर्स्ट वेबसाइट जो दिखती है इसे आपको क्लिक कर लेना है। गाइस, क्लिक करते हैं आपको इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां से आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके सामने इस तरह UAN Number और पासवर्ड इंटर करने का ऑप्शन मिलता है, जहां से आप कर सकते हैं। बट आपके पास UAN Number नहीं है तो आप कैसे फाइंड करेंगे? तो आप जैसे इसको स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे नीचे तो आपको नो योर UAN Number का ऑप्शन मिलता है, नो योर UAN, जिसे आपको क्लिक कर लेना है। तो गाइस, क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह इंटरफेस ओपन होता है, जहां से आप अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर इंटर करना है। देन कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। सो गाइस, मोबाइल नंबर और कैप्चा फिल करने के बाद आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। तो गाइस, जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से आपके इंटर मोबाइल नंबर पे आपके एक ओटीपी जाएगा, जिसे आपको क्लिक करना है। और यहाँ से आपको ओटीपी फिल करके आप कैप्चा फिल करके आप वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। देन गाइज, आपको यहाँ पे ओटीपी एंड कैप्चा फिल करने के बाद आपको वैलिडिटी ओटीपी पे वैलिडेट ओटीपी को क्लिक कर लेना है। तो गाइज, आपके पास वैलिडेट ओटीपी सक्सेसफुल हो जाएगा, जिसका आपको मैसेज आ जाएगा। देन इसे आपको ओके कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे अपना नेम और डेट ऑफ बर्थ जो कि आपके आधार कार्ड में वैलिड है उसको आपको यहाँ फिल करना है। इसके बाद आप यहाँ पे आधार इंटर करना है। देन कैप्चा फिल करने के बाद आपको शो माई यूएन पे क्लिक कर लेना है। सो गाइज, पूरा डिटेल यहाँ आपको फिल करने के बाद नेम, डेट ऑफ बर्थ और आधार नंबर फिल करने के बाद आप यहाँ कैप्चा फिल करेंगे। देन इसका आप शो माई यूएन पे क्लिक कर लेना है। सो गाइज, इस तरीके से आप अपना यूएन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो गाइज, यूएन मिल जाने के बाद आपको यहाँ से यूएन को एक्टिवेट करना पड़ता है। तो गाइज, यूएन को एक्टिवेट कैसे किया जाता है, तो आपको सेम वही प्रोसीजर फॉलो करना है। देन आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे और स्क्रॉल डाउन ऐसा करते जाएंगे तो आपको यहाँ पे activate uan का ऑप्शन मिलता है, जिसे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यूएन activate uan को क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहाँ से आपको यहाँ आपको UAN Number फिल करना है, या तो आप मेंबर आईडी फिल कर सकते हैं। देन इसके बाद Aadhaar, Aadhaar number, name, date of birth और मोबाइल नंबर के बाद कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ से आप आप एक्सेप्ट करेंगे, देन आपको गेट ऑथराइजेशन पिन को क्लिक कर लेना है। तो चलिए डिटेल फिल कर लेते हैं। सो गाइस पूरा डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ से गेट ऑथराइजेशन पिन को क्लिक कर लेना है। तो इस तरीके से आप देखेंगे आपका यूएन यहाँ से एक्टिवेट हो जाएगा। गाइस जैसे कि यहाँ के ये पहले से एक्टिवेट है, इसलिए आपको यहाँ पे पहले से शो कर दिया कि आपका यूएन ऑलरेडी एक्टिवेट है। तो गाइस इस तरीके से आप अपना यूएन एक्टिवेट कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप अपने पीएफ अकाउंट का पासवर्ड भूल गए हैं तो आप उसे कैसे फॉरगेट करेंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो गाइस आप सबसे पहले आपको यूएन लॉगिन सर्च करना है, देन आप आपको इस तरह से इंटरफेस ओपन होता है, जहाँ से आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ से आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको नीचे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है, जिसे आपको क्लिक कर लेना है। तो गाइस आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ आप, आपको यहाँ अपना यूएन इंटर करना है। देन इसके बाद आप कैप्चा फिल करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर लेना है। सो गाइस जैसे आप इसको फिल कर लेंगे देन आपको सबमिट पे क्लिक कर लेना है। तो गाइस सबमिट करते ही आपको इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको नेम और डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। देन आपको जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आप वेरीफाई पे क्लिक कर लेंगे। तो चलिए डिटेल फिल करते हैं। सो गाइस डिटेल फिल करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे वेरीफाई करेंगे आपको इस सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप देख सकते हैं अगर आपका कोई भी डिटेल अगर मैच नहीं करेगा तो आपके सामने इस तरह से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो गाइस आपको अपना डिटेल को अच्छे से ही फिल करना है। सो गाइस जैसे ही आपका डिटेल वैलिडेट हो जाएगा तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना, देन आपको आधार नंबर फिल करने के बाद देन आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाता है।
सो गाइस जैसे आप यहाँ पे डिटेल फिल करने के बाद आप जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपको न्यू पासवर्ड जनरेशन का ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आपको फर्स्ट लेटर कैपिटल एंटर करना, देन इसके बाद small letter and special character enter करने के बाद आप कुछ न्यूमेरिक लेटर डालने के बाद आप पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.